Hello guys, welcome back to I Take Up In The YouTube channel, मेरा नाम है तुरूवीन So guys, आज की स्प्राने उडियों बात करने वाले कि अपने iPhone या तो iPad में Instagram एकाउंट को permanently कैसे डिलीट करें बहुती सारे Instagram users ने रिपोट किया है कि Instagram के नियो अपडेट के बाद हमारे iPhone या तो iPad में Instagram एकाउंट को कैसे डिलीट करें So guys, Instagram users का कहना है कि कैसे डिलीट करना होगा वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने अभी तक मेरी चैनल को लाइक कमेट से सब्सक्रेब नहीं किया तो प्लिस लाइक कमेट से सब्सक्रेब कर दीजे इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना ताकि आप अपने iPhone में Instagram एकाउंट को पर्मेनेटली कैसे डिलीट कर सको उसका प्रोब्लम का सोलुशन्स मिल जाएगा आज की इस brand new tutorial में बात करने वाले की iPhone स्पेशली कैसे Instagram एकाउंट को डिलीट करे वो भी पर्मेनेटली उसके लिए सबसे पिले अपने iPhone को Strong Wi-Fi से करनेक करने के बाद लेटेस्ट वर्जिन से Instagram एप्लिकेशन को डाउनलूड इंस्टोल कर लेना होगा Instagram एप्लिकेशन को ओपन करने के बाद आपको राइटन सेट बोर्नर पे प्रोफाल सेक्शन दिख जाएगा उसके उपर क्लिक कर लिजिए profile sections में आने के बाद right hand side corner पे 3 lines दिख जएगा उसमें से आपको setting select करना होगा यहाँ पे setting select करने के बाद score down करके आपको account sections में score down करके again delete account का options मिल जाता है delete account पे click करने के बाद यहाँ पे first one options मिलता है deactivate account and second options मिलता है delete account आपको अपना Instagram account को permanently delete करना है तो simply आपको delete account पे click करने के बाद अपना Instagram account का correct password enter करके easily आप delete कर सकते हो एज simple process आपको only for the iPhone users के लिए रहने वाला ही आपको Android के लिए चाहिए तो please comment sections में comment करके बता दिजिए आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like comment से subscribe thank you so much take care bye